बेस्ट कॉलिटी वीडियो रेकोर्डिंग पिच्चर स्टाइल जो होती है वो है स्टैंडेर्ड या न्यूट्रल लेकिन इसमें भी एडिटिंग करना है शार्पनेस एकदम जीरो शार्पनेस एकदम जीरो कॉंट्रेस भी एकदम माइनस फोर और सैच्चुरेशन भी माइनस थ्री तो यह होती है बेस्ट कॉलिटी पिच्चर स्टाइल और इसके भी आलावा दूसरा कोई ओप्शन है तो वो है न्यूट्रल वो भी एडिटिंग करके फ्लैट करके शार्पन जोरो कॉंट्रेस भी माइनस फोर और सैच्चरोशन भी माइनस थ्री और सारी सेटिंग कंप्लेट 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 पाच अजर पास्टो और बाकी सेटिंग और यहां से स्टाट देखा यहाँ पर focus यहाँ पर भी focus फिर से इधर focus इधर focus और यहाँ पर lock कहाँ पर रखना है वहाँ पर इसका lock निकल के इस पर focus और यहाँ पर focus lock हलो दोस्तो मैं उस्सतिश भाड़ेरो आप देख रहे हैं मेगा फोटो स्टूडियो फोटोग्राफी योट्टब चैनल कैनोन कैमेरा सेटिंग सबसे पहले हमारा कैमेरा मोड होना चाहिए मैनेवल मोड और यहाँ पर वीडियो मोड पर मैं switch लेता हूँ और यहाँ से live viewfinder दिखाएगे देगा तो सिदा आते हैं अपने मेनो की सेटिंग अंदर से पहले करके लेते हैं और मेनो के अंदर image quality वीडियो पर कोई आसर नहीं करती है तो इस सेटिंग के कोई जरूरत नहीं है निश्ट बढ़ते हैं exposure है iso speed setting है auto light optimizer यह हमेशा ओफ होना जाहिए इसके भी आगे कोई जरूरत नहीं है wide balance wide balance light पे depend करता है auto wide balance एकतर रोखो दूसरा better option है कि kill in wide balance इससे भी 100% wide balance चाहिए तो custom wide balance gray card पे निकला जाता है तो एक gray card पे आपके पास gray card होना चाहिए और यह best result देता है तो इसके अलावा दूसरा option मेरे पास है kill in wide balance तो kill in wide balance कितना रखना है LED tube light है तो 5000 पासो अगर yellow light portal light है तो 32 तो पाच अजार पासो select custom wide balance नहीं करना है मेरे पास gray card नहीं है तो white shifting अगर yellow tone ज्यादा आ रहा है तो यहाँ पर blue के तरफ shift करना है और next आते है picture style हमारे picture style एटो पे होती है एटो पे वीडियो नहीं आता है तो standard पे रखना है और दूसरा कोई option है वीडियो के लिए better picture profile के लिए तो वह है neutral न्यूट्रल पे भी editing करना है न्यूट्रल पे information शार्पने 0 contrast माइनस 4 और saturation माइनस 3 तो यह दो बेस्ट पिच्चर प्रोफाइल है standard या neutral तो इसमें से हम मैं हमेशा standard पे शूट करता हूँ standard ही better profile होती है तो standard पे select किया निष्ट बढ़ते हैं मुवी सर्वो एटो फोकस या अनेबल रखना है एटो फोकस मेथड यह face tracking सबसे पहले दूसरा है flex fax zone इसे बड़ा focus मिल जाता है और fax zone at a focus single तो आपको मैं live करके दिखाता हूँ live mode पे आ गए है और यह रहा face tracking इसमें से ऐसा face track हो जाता है जहाँ पर चाहिए वहाँ पर हम track कर सकते हैं दूसरा है यह fax zone इसे बड़ा focus मिल जाता है इसमें इसे पूरी frame focus में आज जाता है और तीसरा है यह fax zone single single पे हम यह ऐसा single कर सकते हैं जहाँ पर चाहिए वहाँ पर नेश्ट बढ़ते है movie recording quality में सबसे HD रखना है एक उनिश्य वीस एक हजार अजसी 25 फ्रेम रेट standard mode पे यह MOV format और MP4 format है तो इसमें से MOV format उससे compress करना पड़ता है यह बहुत large file हो हो जाती है तो हमें select करनी है MP4 format MP4 format हर एक device को support कर लेता है और तुरंद play हो जाता है movie recording size यह 25 फ्रेम रेट और अगर आपको 25 फ्रेम रेट पे shoot करना है तो उससे double shutter speed रखना पड़ेगा हो high quality पे shoot हो जाता है slow motion के लिए जितना ज्यादा फ्रेम रेट पे आप shoot करोगे उतना slow motion अच्छे दिकाई देता है लेकिन file के लिए हमें HD करना है तो 25 फ्रेम रेट पे करना है यह कुनिशे 20-1080-25 फ्रेम रेट और standard IPB इस पे shoot करना है फिर से back नीचे आते है डिजिटल zoom की कोई जरूत ने अगर हम इसे on करते है तो देखे इसमें क्या हो जाता है इसमें video एकदम zoom होके मिलता है लेकिन इसके pixel भी कम हो जाते है और quality भी lose हो जाती है एकदम फट जाती है तो इसे कोई जरूत नहीं है इसे हमेशा off होना चाहिए sound recording quality यह add होती है तो हमेशा हमें manual करना है manual इसलिए करना है कि हमारा wise एकदम best quality में recording हो सके हमें जितना चाहिए उतना कर सकते हैं तो इसमें भी नीचे हमें दिखाई रहा है कि white, yellow और red यह ऐसे तीन color दिखाई रहा है यहाँ पर minus 40 dB, minus 12 dB और यहाँ पर minus 0 dB यह होती है waveform अपने audio के तो इसमें से सबसे better जो wise recording होगा वो होगा minus 12 dB के अंदर जो filmmaking के लिए use होता है वो minus 12 dB से minus 6 dB के अंदर तो यहाँ पर अभी wise एकदम और recording हो रहा है तो यहाँ पर ज्यादा wise recording हो रहा है तो हमें यहाँ पर recording level कम करने पड़ेगी कम कितनी करने पड़ेगी जहाँ पर जितना 12 dB का wise आएगा उतना ही अभी यहाँ पर 50% पर ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितना भी normally wise recording हो रहा है वह है 12 dB के अंदर और जो वहर wise recording होगा वह जाएगा 12 dB के उपर तो यह लो राइंग क्रोस किया जाता है इससे भी और ज्यादा आपने wise देया तो वह एकदम बेकर recording हो सकता है तो यह 12 dB के अंदर करना है और यहाँ पर है विन फिल्टर नेक्स्ट तो यह एटो नहीं रखना है इसको पुरा disable रखना है और यह नीचे वाला भी यह फिल्टर है विन फिल्टर तो इससे अनेबल करना है इससे अनेबल करते समय हमें क्या होगा कि इसे एकदम वाइस जो है हमारा वो फिल्टर होगे एकदम best quality में वाइस recording होगा और इससे लेकिन वाइस की लेवल कम हो जाती है तो फिर से हमें वाइस रेकोडिंग लेवल वह जादा करने पड़ेगे तो कितना करने पड़ेगी वह फिर से यहाँ पर लाना पड़ेगे तो हमेरा वाइस एकदम clean वाइस recording होगा मैं आपको एक sample वाइस recording करके दिखाता हूँ कैमेरे सेटिंग आवर लगाने के बाकी है लेकिन मैं आपको नॉर्मली यहाँ से करके दिखाता हूँ एक वाइस recording अभी जो वाइस recording हो रहा है ओ है कैना एटेडे कैमेरे के इनविट माइक्रोफोन का वाइस यह कितना भी आच्छा वाइस recording नहीं हो जाता है इसका भी एक solution है अगर आप external microphone लगाते है तो एकदम best quality का वाइस recording हो जाएगा तो इसे मैं recommend करूँँगा कि आप external microphone लगा लेजे अभी मैं external microphone लगा लेता हूँ अभी यह जो वाइस recording हो रहा है ओ है मेरे road link के film making के wireless microphone का वाइस यह कितना अच्छा quality का वाइस recording हो जाता है अब देख सकते कि left side right side अगर मैं पूरा चुप बैठता हूँ तो वाइस एकदम zero db में कुछ भी noise नहीं आ जाता है तो एकदम best voice external microphone से या wireless microphone से या camera का in bit microphone का वाइस ठीक से नहीं आता है तो हमेशा मैं recommend करूंगा कि आप हमेशा recording करना चाहते है तो external microphone से यूज करूंगा यह menu की setting हमारे सब complete हो गई और निश्ट बढ़ते हैं हमारे viewfinder के तरफ और यहाँ पर मैंने q button प्रेस किया तो सबसे पहले है focus, focus tracking focus और यहाँ फुल HD 19V से 1080 pixel digital zoom off microphone की setting right है headphone की setting अगर चाहते हो तो लगा सकते है नहीं तो कोई जरूत नहीं यह हमें सब waveform से ही पता चल जाती है और नेश्ट बढ़ते है wide balance 5000 पासो सेलेक्ट हो गया picture style भी हमारे standard सेलेक्ट हो गई menu पे एक बार फिर से चेक करते है information sharp ने 0 है contrast भी एकदम minus 4 पे है saturation भी minus 3 है और फिर से एक बार menu और delight optimizer off है और बाकी कुछ setting करने बाकी है तो shutter speed aperture ISO यह setting तो shutter speed कितना रखना चाहिए 25 frame पे शूट कर रहा हो तो shutter speed उसे double होना चाहिए तो 50 shutter speed हमेशा यह याद रखना है कि जितना frame rate आप रखोगे video shoot करने के लिए जितना भी HD frame rate size select किया है 25 frame पे हमने select किया है तो 50 का shutter speed अगर 25 frame rate हमने select किया है तो 50 का shutter speed और shutter speed हो गया और aperture जितना खुल सकता है उतना खुल लो क्योंकि इससे हमें देपतब फिल ज्यादा मिलती है अगर पीछे वाला जो background चाहिए ज्यादा blur तो मिलेगा हमें 1.8 aperture से 50 mm के lens मैंने अभी लगाई है तो 1.8 aperture जाता है लेकिन मुझे यहाँ पे 2.8 रखना है और ISO range जो है ISO range हमेशा 100 या 200 पे होनी चाहिए अगर 100 पे है तो एकदम smooth और better video recording मिलेगी अगर exposure नहीं मिल रहा है अभी मैं यहाँ से आपको दिखाता हूँ एक stop exposure अंडर है 50 shutter speed 2.8 aperture और ISO 100 इससे exposure एक stop अंडर है तो हमें ISO range बढ़ानी पड़ेगी एक stop 123 एक stop आपर एक stop ISO range बढ़ा दी और यहाँ पर exposure सब राइट होगा है तो यह सारी setting हमारे complete हो गई एक बार फिर से चेक करता हूँ एक complete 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 यहाँ पर भी ok सारी setting complete हो गई और यहाँ से normally start अब देख सकते है कि यहाँ पर सारी setting हमारे complete हो गई 50 shutter speed 2.8 का aperture और 200 का ISO और यहाँ पर left side right side voice भी recording हो रहा है मेरे road link के wireless microphone से एक बार फिर से मैं आपको information का बटन जब जितना दबाऊगे उतनी information हमारे display पर आ जाती है तो यह histogram भी आ गया और यहाँ पर पूरा display खाली फिर से information फिर से information तो यह सारी setting आ गई हमरी सारी setting अभी complete हो गई focus mode और HD size एक उनिशेवी से घजर आज से पिक्सर डिजिटल जूंग off microphone की भी setting हो गई और headphone की setting कुछ जरूरत ने के लिए तो अब हम देख रहे हैं कि एकदम वीडियो जो शूट हो रहा है एकदम फ्लैक पिक्चर स्टाइल से हो रहा है और इससे भी हमें editing करने के बाद में हम इसको एक includes apply करते हैं तो इससे एकदम best result मिल जाता है तो आप देख सकते हैं कि कितना एकदम best quality में वीडियो recording हो रहा है और आगे यहाँ पर उपर second आगे है battery और यहाँ पर नीचे है microphone microphone left side right side दोनों भी side का वाइस recording हो रहा है डिस्प्ले पर हब देख सकते हैं और यहाँ से भी 12db के अंदर वाइस recording हो रहा है और yellow line थोड़ी सी cross होती है जब हमारा loud जो वाइस है वह सिप yellow line से ज़्यादा हो जाएगा और यहाँ पर मैंने microphone लगाया है road link का flame making wireless microphone अभी जो wireless microphone का भी वाइस देख सकते हैं कि कितना better quality का आ रहा है और वीडियो भी एकदम फ्लैट एकदम best quality में आ रहा है तो उम्मीदिये दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आ गया होगा तो अभी इसे like किजिए और दोस्तों को भी share किजिए और चैनल को भी subscribe किजिए और अभी आपके मन में कुछ सवाल छूट जाते है तो नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना मैं फिर आगे आपके लिए ऐसे नए वीडियो लाओंगा अगर आपको एकदम ज्यादा कलर फुल में चाहिए तो पोट्रेट में रिकमेंड नहीं करूंगा लेकिन हमें आप करना चाहते हो तो पोट्रेट भी कर सकते हैं लेकिन portrait में जादा color आएंगे लेकिन जब कर्याól होगे तब यह ज्यादा अच्छ है दिखाई देता है तो इसलिए portrait आग़र करना चाते हो तो portrait का भी sharpness ने 5 0 रखो sharpness 0 रखने से क्या होतं जाता है कि एव्यग। समूथ वीडियो मिल जाता है पोर्टरेट का भी शार्पनेस एकदम Жीरो precaution भी एकदम 0 और सैजकरेशन भी एकदम जीरो तो सें पिच्चर स्टाइल हमें भी इसमें भी मिल जाती पोर्टरेट में भी अगर इससे एक स्टाप जाहा तो यह बेटर आ जाती तो लेकिन मैं यह रेक्मेंड नहीं करूंगा आपको पोट्रेट और मैं भी कभी यूज नहीं करता हूँ तो सबसे बेटर जो पिक्चर प्रोफाइल है वह है स्टैंडर्ड या न्यूट्र और सारी सेटिंग कंप्लेट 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 5500 और ब फोकस और यहां पर लॉक कहां पर रखना है वहां पर इसका लॉक निकल के इस पर फोकस और यहां पर फोकस लॉक ग्यां प्रॉक निकल के वहां पर लॉक सी।